नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका AP Classes के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आगे आने वाली कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्स की तैयारी के लिए हमने सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के लिए लेकर आए हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से कि विश्व में सर्वाधिक लवणता किस झील में पाई जाती है, जिसका सही उत्तर है वार्नर झील में। अगला प्रश्न, नंदलाल जोस ने किस क्षेत्र में ख्याति अर्जित की थी, जिसका सही उत्तर है चित्रकला। अगला प्रश्न, भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी नदी कौन सी है, जिसका उत्तर है रिवर गंगा, मतलब गंगा नदी। अगला प्रश्न, मुगल बादशाह ने किसे नवाब की पदवी प्रदान की थी, जिसका आंसर है क्लाइव को। अगला प्रश्न कि बौद्ध धर्म में स्तूप किसका प्रतीक होता है, जिसका सही उत्तर है महापरिनिर्वाण। अगला प्रश्न, अद्वैतनाथ सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं, जिसका सही उत्तर है शंकराचार्य। अगला प्रश्न, कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है, जिसका सही उत्तर है आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे, जिसका सही उत्तर है सात। अगला प्रश्न, मुगलों ने नवरोज का त्योहार कहां से लिया है, जिसका उत्तर है पारसियां से। प्रश्न नंबर दस, लिंगराज मंदिर की नींव किसने डाली थी, जिसका सही उत्तर है ययात केसरी ने। अगला प्रश्न, परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर काम करता है, जिसका सही उत्तर है विखंडन। अगला प्रश्न, फ्रांस की बोर्डो बंदरगाह किस नदी के तट पर स्थित है, जिसका सही उत्तर है गेरून। अगला प्रश्न, फतेहपुर सीकरी किस राज्य में स्थित है, इसका आंसर तो सभी लोगों को पता ही होगा, लेकिन फिर भी आप लोगों के रिवीजन के लिए मैं बता देता हूं, इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न, प्रख्यात सांस्कृतिक केंद्र भारत भवन कहां पर स्थित है, जिसका सही उत्तर है भोपाल में। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध जग मंदिर झील कहां पर स्थित है, जिसका सही उत्तर है राजस्थान में। अगला प्रश्न कि शिवाजी के राजनैतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे, जिसका उत्तर है दादाजी कोंडदेव। अगला प्रश्न, प्रख्यात बोरोबुदुर का बौद्ध स्तूप कहां पर स्थित है, जी हां, बात कर रहे हैं बौद्ध स्तूप की, इसका उत्तर है जावा।
अगला प्रश्न, भारतीय खनन विद्यालय मींस आईएसएम कहां पर स्थित है? जिसका उत्तर है धनबाद। अगला प्रश्न, भारत की सबसे अधिक नौगम्य दो नदियां कौन सी हैं? जिसका उत्तर है गंगा और ब्रह्मपुत्र। अगला प्रश्न कि रेलवे बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया था? जिसका उत्तर है 1924 में। अगला प्रश्न कि मुगल काल में किस भाषा को रेख्ता कहा गया है? जिसका सही उत्तर है उर्दू। अगला प्रश्न, अशोक के शिलालेखों की लिपि कैसी है, मतलब वो किस लिपि में लिखे गए हैं? जिसका उत्तर है ब्राह्मी। अगला प्रश्न, रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? जिसका उत्तर है अटलांटिक महासागर। अगला प्रश्न, अम्लीय घोल का पीएच का मान क्या होता है? इसका उत्तर होता है सात से कम। जो अम्लीय घोल होते हैं उनका जो पीएच वैल्यू होती है वो सात से कम होती है। अगला प्रश्न, दूरदर्शन द्वारा प्रायोजित प्रथम धारावाहिक कौन सा था? जिसका उत्तर है हम लोग। अगला प्रश्न, भारत में एसटीडी सेवा की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? जिसका उत्तर है 1960 में। अगला प्रश्न, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? जिसका उत्तर है चंबल नदी। अगला प्रश्न कि किस किसके समय में कंधार हमेशा के लिए मुगलों के हाथ से निकल गया था? जिसका उत्तर है जहांगीर। अगला प्रश्न, अंधा युग के लेखक कौन है? ये किताब है दोस्तों, बहुत ही फेमस किताब है अंधा युग, इसके लेखक कौन है? जिसका सही उत्तर है धर्मवीर भारती। अगला प्रश्न, रेडियो में एस डब्ल्यू से तात्पर्य है, मतलब उसमें जब लिखा होता है एस डब्ल्यू तो मतलब इसका मतलब क्या होता है? इसका आंसर होता है शॉर्ट वेव। अगला प्रश्न, उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? जिसका उत्तर है सिप्रा। अगला प्रश्न, भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने की बात किस अनुच्छेद में कही गई है? जिसका उत्तर है अनुच्छेद चवालीस। अगला प्रश्न, विश्व वयस्क दिवस कब मनाया जाता है? जिसका उत्तर है 18 नवंबर। अगला प्रश्न, चिकित्सक दिवस किस दिन मनाया जाता है? जिसका सही उत्तर है 1 जुलाई। अगला प्रश्न, CO2 के विसरण की गति हवा की अपेक्षा कम क्यों होती है? इसका आंसर है क्योंकि यह हवा से भारी होती है, जो CO2 होती है वो भारी होती है हवा से। अगला प्रश्न, समुद्र में बहिर्विस्तृत भूमि क्या कहलाती है? इसका सही उत्तर है प्रायद्वीप। अगला प्रश्न, आइडल्स नामक प्रसिद्ध पुस्तक के लेखक कौन है? जिसका सही उत्तर है सुनील गावस्कर। अगला प्रश्न कि भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा गया है? जिसका आंसर है मिल्खा सिंह। ये तो दोस्तों सभी को पता ही होगा, हाल ही में एक कुछ दिन पहले इस पे एक फिल्म भी बनी थी भाग मिल्खा भाग, तो उस उन्हीं को फ्लाइंग सिख कहा जाता है। अगला प्रश्न, भारत का सर्वाधिक खाद्यान्न उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? जिसका सही उत्तर है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न, इस्लामी रहस्यवादी आंदोलन को क्या कहा जाता है? जिसका उत्तर है सूफी आंदोलन। अगला प्रश्न, दिल्ली अभी दूर है, यह किसने कहा था? जिसका सही उत्तर है निजामुद्दीन औलिया। अगला प्रश्न, हीराकुंड बाँध कहाँ बनाया गया? जिसका सही उत्तर है महानदी पर। हीराकुंड बाँध पे दोस्तों अभी कुछ दिन पहले इसकी हाइट भी बढ़ाई गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, जिसका उद्घाटन किया गया था, तो उसका जो जिस नदी पर बना है उसका आंसर है महानदी पर। अगला प्रश्न, संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम होता है? जिसका उत्तर है राष्ट्रपति। अगला प्रश्न, भरतनाट्यम शैली नृत्य नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? जिसका सही उत्तर है तमिलनाडु। अगला प्रश्न, लोक नृत्य करने वाले को क्या कहते हैं? जिसका उत्तर है लोक नर्तक। अगला प्रश्न, जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? जिसका सही उत्तर है मृत सागर। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? जिसका सही उत्तर है अप्रत्यक्ष रूप से। अगला प्रश्न, गजलों का जनक किसे कहा जाता है? जिसका सही उत्तर है अमीर खुसरो। अगला प्रश्न, उड़ीसा नरेश प्रताप रुद्र किस वैष्णव संत का शिष्य था? मतलब वो किसके संत थे? जिसका सही उत्तर है चैतन्य। अगला प्रश्न, जैन धर्म के 24वें तीर्थकरों में अंतिम कौन थे? जिसका सही उत्तर है महावीर। महावीर जो स्वामी जो थे वो जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर थे। तो दोस्तों उम्मीद है हमारे द्वारा बनाया गया हुआ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो लगातार बने रहिए हमारे चैनल के साथ, क्योंकि हम आपके लिए लाते रहेंगे कुछ नए वीडियोस नए नए टॉपिक्स पे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।